हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे मुंबई इंडियंस और गुजरात टाइटंस के बीच खेले गए सत्तावन मुकाबले के हाईलाइट के बारे में। तो दोस्तों, यदि चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आईपीएल से जुड़ी हर खबर आपको मिलती रहे। आईपीएल 2023 के सत्तावनवें मुकाबले में मुंबई इंडियंस ने गुजरात टाइटंस को 27 रनों से हरा दिया है। इस जीत के साथ ही मुंबई ने गुजरात से पिछली हार का बदला पूरा कर लिया है। इस मैच में मुंबई ने पहले बल्लेबाजी करते हुए Suryakumar Yadav के चलते शतक के चलते पाँच विकेट के नुकसान पर 218 रन बनाए। इसके जवाब में गुजरात की टीम आठ विकेट पर ही ढेर हो गई। वह एक सौ इक्यानवे रन ही बना सकी और मैच में 27 रन से हार को सामना करना पड़ा। इस हार के बावजूद गुजरात की टीम अंक के साथ तालिका शीर्ष पर बनी हुई है। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी मुंबई की टीम की शानदार शुरुआत की। कप्तान रोहित शर्मा और ईशान किशन की जोड़ी ने पावर प्ले में इकसठ रन जोड़े। हालाँकि पावर प्ले खत्म होते ही राशिद खान ने दोनों को आउट कर मैच में गुजरात की वापसी कराई। ईशान किशन इकतीस और रोहित उनतीस रन बनाकर आउट हुए। इसके बाद राशिद ने अच्छी बल्लेबाजी कर रहे नेहल वधेरा को भी पंद्रह रनों के निजी स्कोर पर आउट कर दिया। अठासी रन पर तीन विकेट गंवाने के बाद मुंबई की पारी बिखर सकती थी, लेकिन इसके बाद Suryakumar Yadav ने शानदार बल्लेबाजी की। वहीं बात करें दोस्तों Suryakumar Yadav की, तो Suryakumar Yadav ने अपनी शानदार फॉर्म जारी रखते हुए आईपीएल में अपना पहला शतक लगाया। उन्होंने वानखेड़े स्टेडियम में उनचास गेंदों में नाबाद 103 रनों की शानदार पारी खेली। Suryakumar Yadav ने 11 चौके और छह छक्के लगाए। इस आईपीएल में ये उनका सर्वश्रेष्ठ व्यक्तिगत प्रदर्शन है। आईपीएल सोलहवें में ये चौथा शतक लगा है। तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी के लिए आए सूर्यकुमार ने बत्तीस गेंद में अपना अर्धशतक पूरा किया। इसके बाद उन्होंने तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी की और सत्रह गेंदों में बावन रन बना दिए। डेविड मिलर और राहुल तेवतिया ने मिलकर गुजरात की पारी को संभाला। दोनों ने संभलकर खेलते हुए छठे विकेट के लिए 45 रनों की साझेदारी की, लेकिन मिलर इकतालीस रन बनाकर आउट हो गए। इस समय गुजरात का स्कोर 100 रन पर था। इसके बाद राहुल तेवतिया भी चौदह रन बनाकर आउट हुए और ऐसा लगा कि गुजरात के लिए 20 ओवर खेलना भी मुश्किल होगा। हालाँकि राशिद खान अलग इरादों के साथ मैदान पर उतरे थे। राशिद ने बत्तीस गेंदों में 10 छक्के और तीन चौकों की मदद से नाबाद उनासी रनों की पारी खेली, लेकिन दूसरे छोर पर नूर अहमद तीन गेंद पर एक रन बनाकर आउट हो गए। अल्जारी जोसेफ ने भी बारह गेंद में सात रन बनाए और गुजरात की टीम एक सौ इक्यानवे रन ही बना सकी। 219 रन के बड़े लक्ष्य का पीछा करते हुए गुजरात की शुरुआत बेहद ही खराब रही। रिद्धिमान साहा सिर्फ दो रन बनाकर आकाश माधवाल का शिकार बने। इस समय गुजरात का स्कोर सात रन पर ही था। तो दोस्तों, यदि वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें।